Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा है तुम्हारी बातें सुनने का, उसने कोई ठेका नहीं ले रखा है बार बार अपनी बेइज्जती कराने का, तुमने कोई ठेका नहीं ले रखा था उसका काम करने का, क्या मैंने कोई ठेका ले रखा है तुम्हारे ताने सुनने का। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए देखते हैं कि कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद हैज़, हैव या हैड, इन तीनों में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है। अगर प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है और सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हैज़ आएगा, जैसे कि she has, he has. और अगर प्रेजेंट टेंस के सेंटेंस में प्लूरल सब्जेक्ट है तो हैव आएगा, जैसे कि I have, we have, you have, they have. लेकिन अगर पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल, हैड ही आएगा। इसके बाद नॉट टेकन अ कॉन्ट्रैक्ट आता है, इसके बाद टू आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। और अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो सेकेंड वाला रूल फॉलो होगा, जिसके अकॉर्डिंग सेंटेंस की स्टार्टिंग होगी हैज़, हैव या हैड, इन तीनों में से किसी एक हेल्पिंग वर्ब से। इसके बाद सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद टेक इन अ कॉन्ट्रैक्ट आएगा, इसके बाद टू आएगा, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और लास्ट में अदर वर्ड्स आएंगे अगर कुछ बचेंगे तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा है तुम्हारी बातें सुनने का। I have not taken a contract to listen to your words. I have not taken a contract to listen to your words. उसने कोई ठेका नहीं ले रखा है बार बार खुद की बेइज्जती कराने का। He has not taken a contract to get himself insulted again and again. He has not taken a contract to get himself insulted again and again. तुमने कोई ठेका नहीं ले रखा है उसकी परेशानियों को सुलझाने का। You have not taken a contract to solve his problems. You have not taken a contract to solve his problems. मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा था उसका काम करने का। I had not taken a contract to do her work. I had not taken a contract to do her work. उसने कोई ठेका नहीं ले रखा था तुम्हारी गलतियों को सुधारने का। He had not taken a contract to rectify your mistakes. He had not taken a contract to rectify your mistakes. क्या मैंने कोई ठेका ले रखा है उसे समझाने का? Have I taken a contract to make him understand? Have I taken a contract to make him understand? क्या तुमने ठेका ले रखा है उसके ताने सुनने का? Have you taken a contract to listen to her taunts? Have you taken a contract to listen to her taunts? क्या उसने ठेका ले रखा है सबका मजाक बनाने का? Has he taken a contract to make fun of everyone? Has he taken a contract to make fun of everyone? क्या हमने ठेका ले रखा था उसे बचाने का? Had we taken a contract to save him? Had we taken a contract to save him? अब दो सेंटेंसेस आपके होमवर्क के लिए।
मैंने कोई ठेका नहीं ले रखा है रोज़ रोज़ उसे पैसे देने का, और क्या मैंने कोई ठेका ले रखा है तुम्हारा काम करने का। इन दोनों सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।